बिहार के पूर्व उपमुक मंत्री और नेतापरति पक्षते जस्वी यादों ने साफ तोर से एलान किया है कि अगर उनकी सरकार 255 में आती है तो पूरे बिहार वासियों को 200 यूनिट बिजली फ्री देंगे और इसको लेकर हम सीधे BJP कारियाले पहुँचे है और BJP प्रवक्ता सुमित ससांख हमारे साथ है सुमित जी क्या कुछ कहेंगे देखिया जूट बोलना जोर से बोलना बार बार बोलना ये पूरा का पूरा लालू परिवार बहुत अच्छे से जानता है पहले क्या था कि पहले लालूजी ने बिहार के लोगों का अलकत्रा चोरी कर लिया क्यों चोरी किया क्योंकि सड़के और विनिर्मान छेतर जो है वो आगे बड़ नहीं पाये बिहार के industrial revolution को समाप्त करने का काम और बिहार में इंडस्ट्रीज नो आ पाए इसके लिए कहीं न कहीं अपराधियों का एक बड़ा गिरोह राजत प्रायोजित गुंडा तंत्र जिसको कहते हैं तो वो पूरे बिहार में फलिभूत हुआ और अपराधियों की जमात और अपराधियों को खास करके अपराध मान सकता के जो लोग हैं, अपराधिक मान सकता क के लोगों को आगे बढ़ाने का काम RJD ने किया जिसके कारण बिहार में आपने देखा होगा और पूरा बिहार जानता है कि किस तरीके से अपहरन उद्योग फलीभूत हुआ जिसके कारण बाहर से आने वाले निवेस जो हैं वो बिहार में बंद हो गया लाल्टेन योग में क केरोसीन से गरीबों का घर जलाने वाले लोग और उसी केरोसीन की दलाली करने वाले लोग आज किस पाटी के साथ जुड़े हैं ये भी पूरा बिहार जानता है तो ये फिरी बिजली दनी की बात करते हैं गिरगिट की तरह रंग बदलने वाले केजरीवाल को फॉलो करने क जो तरीका इन लोगों ने अपनाया है, जो जिल से निकलता है, तो पटाके फुटते हैं, बेल पे जाने के कारण, और conditional बेल, एक ऐसा बेल जिसमें बताया जाता है, कि ना वो वैक्ति अपने कारियाले जा सकता है, ना किसी पेपर पे हस्ताक्चर कर सकता है, तो ऐसे ही लोग समीकरन बनाया, मुसल्मानों पे सबसे ज़्यादा मुसल्मानों के बच्चे जो है, उनका पलायन हुआ किसके काल में, तो लालू जी के काल में, और इनसे यादो जाती से आने वाले जो लोग हैं, खास करके इनके कारे करता, इनसे पूछेंगे कि बिहार में कोई दूसरा यादो नेता नहीं था क्या, जो ये हर्याना से पकड़ करके नेता ला करके इन्होंने राज्यसभा बेज दिया, इस पर भी तो बात होनी चाहिए, पर यहाँ सवाल बिजली क्या हो रहा है, अगर हम बात करें सुमीच जी, तो पूरे बिहार में, जब से स्मार्ट मीटर ल और उसी मुद्दे को कहीं न कहीं तेजस्वी ने पकड़ लिया, देखें मुद्दा होना और मुद्दे को अफवाह की तरह परियोग करना, दोनों में काफी का अंतर होता है, यह मेरा मानना है, ऐसा कुई मुद्दा नहीं, आज 24 घंटे बिजली लोगों को प्राप्त होत और ग्रामिन तब के से आने मले लोगों को सबसीडी भी प्रदान करने का काम बिहार सरकार करती है, लेकिन यह अफवाह मंडली के लोग है, लालू जी से विरासत में इन्होंने बहुत ही स्माटली क्रेडिट चोरी करना सिखा, स्माट मीटर इधर लगा, इन्होंने स्माट स्माटली क्रेडिट चोरी करना सीख लिया, अभी माई बाप समीकरन मना के घुम रहे हैं, और माई बाप दोनों याद दिलाएगी इनको बिहार की जनता, यह जूटे वादे करने से कुछ नहीं होगा, 200 यूनिट आपको बिजली दे देंगे, यह नोंने वादा किया, और इनका जो गुंडा तंत्र है, वो जागरित हो जाएगा, आपके घर में बल्ब रहेगा तब ना, बिजली जलाईएगा आप, आपका तो बल्ब भी लूट के ले जाएगा, घर रहेगा तो तब ना, आप घर के अंदर रहेंगे, आपका तो घर भी लूट के ले जाएगा, यह कौन लूट के लिए जाएगा यह राज़त प्रायूल गुड़ा तंत्री तो लूट के लिए जाएगा। अब सोचे कितना ज्यादा उर्जा की आवशक्ता वहाँ होगी और कितने लोगों को काम मिलेगा, कितने लोगों को रोजगार मिलेगा, इस पर भी तो चर्चा होनी चाहिए न, अभी रोजगार की बाती नहीं कर रहे हैं। 24 घंटे बिजली प्राप्त होती है और कोई भी बैक्ती जहां भी समिक्चा चल रही है, जहां भी चीज़े स्मार्ट मीटर अथवा किसी भी, नई टेकनोलोजी के आने से अगर कहीं भी लोगों को लगता है कि उसमें कोई भी कमी है, उसको दूर करने का काम किया मैं पूछना चाहता हूँ कि अब अगर कहीं एक चीज़ की कमी हो जाती है, किसी काम को करने में, 100% हमने अपना लक्ष रखा, 99% अगर हमने काम किया, एक परतिसत अगर कोई काम छूट जाता है, उसको भी करने के लिए अगर हम वचनबधता से काम करते हैं, तो क्या 99% लू मुसा लूट लेने वाले जो लोग हैं, वैसे लोगों को बिहार की जनता बोट देगे, क्या है, बिहार की जनता बहुत अच्छे से जानते हैं, जैसे तो कह रहे हैं कि 200 यूनिट बिजली फ्री देंगे, आठवी फेल और आठवी पास, नवी फेल वेक्ति हैं, लालू जी जो उनके पिताजी हैं, उनको बहुत अच्छे से पता था, उस पूरे परिवार ने तै किया, कि उनके राजकुमार से ज़्यादा पढ़ा लिखा वेक्ति कोई बिहार में नहीं हो, तो एक कहावत है अंधो में काना राजा, तो पूरे बिहार को बेवकूफ बनाने का काम, इन लोगों ने किया था, आज बिहार की जनता बेवकूफ नहीं है, बिहार की युवा समझ चुके हैं, खासकर कि यादो जाती के भी युवा समझ चुके हैं, अंधो में काना राजा क्यों, बिहार में जो यादो जाती से पढ़े लिखे आने वाले जो बच्चे हैं, लालू जी का बेटा क्यों, किसी और का बेटा क्यों ने, लालू जी के बेटे के सर पे कोई हीरे का मुकुट जड़ा हुआ था, क्या, और हीरे का मुकुट करने की तरह सोने का कवच कुंडल लेके पैदा नहीं हुए थे न वो, तो जैसी बात है कि ये थे हमारे साथ बीजेपी, प्रवक्ता इन्होंने साफ तोर से तेजस्वी यादो के 200 यूनिट फ्री देने मामले पर बीजेपी की तरफ से अपनी पक्ष रखा है और साफ तोर से कहा है कि जिस तरह से मुद्दा विहीन और जूट की राजनिती आधार नहीं है। नीरस्त्र पाथी, News24, पटना